का है है आप लोग को बताने जा रहा है कैसे क्या जाता है है करके कैसे करते हैं तो उस स्वीच बोर्ड में दो तारायं मड़ाता हैं हम कोई ac circuit गाट बनाते हैं जैसे circuit जो होता है वह तेन प्रकाल का होता है वह भुज्ञ शर्किट ओपन से और शोर शर्किट तो हम अधिकतर जो है खसे सिर्कुट करने कोते के साफ़ यह जोगित आप्लाइश करते हैं कर सोट 쓰고 करेंगे तो हम वह समझेंगे यह क्लोज शर्कित है यह ओपन शर्कित है यह शॉर्कित है तो पहले हम क्लोज शर्कित शॉर्कित और ओपन शर्कित में थोड़ा सा अंदर बताते हैं जैसे मान लिजे कि एक बैटरी है क्या है एक बैटरी है क्या है एक बैटरी है ठीक है यह इस से क्या है है इससे क्या है मिनिटाच अम क्या करते हैं कि एक यह कर तरह कर सब्ञाइब हो गया तो इसको हम क्या करते हैं एक बल्व के साथ कैंट कर आप हुआ ति पल्वा जैसे किया तोarlivan काता है के आप और इससे होकर के ऐसे और इस अप्लाइन से जागर के यहां से आया उसी में फिर सोर्ष में क्या होता है रेटर्ण हो जाता है इस प्रकार के एक इसी प्रकार से हम जैसे कोई चलाते हैं तो जरूरत जैसे मेरा जरूरत हो उस जरूरत की अनुसार उसको कंड्रोल करें इस प्रकार को कंड्रोल करने के लिए करते हैं घृव हम क्यं चाय करते हैं इसमें तो एक स्विच करते हैं 과 क्या है तो एक सब्सक्राइब कि यह सब शबन करें 있을 जो क्या करेगा कंट्रोल करेगा है कैसा कंट्रोल यह पुई मात्रा को नहींत करेंकल जैसे दो इंपर इसमें करदेंट बढ़ रहा है तो उसको мотрático नहीं करेंगा यह क्या करेंगा इस सविछ के तुर्फ युφ इस सब्लाइ में on करेंगा यह आफ कर देगा ठीक है तो इसके मानफाची क्या होगा इस इसके थुरू जब करेंगे जब ज़रूरत नहीं हो तो आफ कर लेंगे एक क्या है एक कंट्रोलिंग डिवाइस है फिर हम इसमें बहुत सारे डिवाइस यूज करते हैं जैसे प्रटेक्शन के लिए जैसे माने शॉर्ट हो घ्या कोई फोल्ट आया तो उसे बचने के लिए क्या करते हैं यह तो समझते हैं कि इसमें कंट्रोल करने के लिए स्विच करते हैं और पॉट्रेक्शन के लिए हम यूज करते हैं तो अब यह जो है यह क्या है एक क्लोज शर्कुट क्या है क्लोज सर्कुट क्लोज सर्कुट अब देखिए फैसा ओपन सर्कुट open circuit का मतलब यह होता है यह हमारे पास तो होता ही है हमारे पास क्या होता है तो हमें करते हैं हम एक क्या कर दिए यह क्या लगा दिए क्या लगा दिए और इसमें क्या कर दिए हम बल्ब कनेक्ट कर सकते हैं तो इसमें देखते हैं कि जब यह करेंट इस से निकलता है और यहां पर और किया है यहाँ पर यहाँ पर है क्या है अब है में जुरा पश्च स्विच कहा हो क्या है जेसेयन करने वाला जो हुआ फ्राइब होता वह वहां पर चैसर फ्लो नहीं होता क्यूंत है जाता है क्लेट और क्रेंट नहीं फूल होगा तो इसमें करेंट तो जाएगा ही यहां से क्रेंट बट इसके करेंट जायी तो ऐसे सर्क्राइब सकते हैं तो फेंट कि लिए क्या है ओप सबार स्ब्सक्राइब आप देखें अब तो होता ही है और उसमें अप्लाइंस भी होता है और उसमें क्या होता है मतलब जो यूटिलाइज करते हैं जैसे फैंड हो गया तो यह क्या है किया यहां पर क्या किया है हम स्विच को ओन करने क्या कर दे और क्या हुआ है और इस पर क्या हुआ यह यह से जाएगा तो यहां पर यहां प्र्च तार अगर ले टार हो गया करण ilरी कशन में ये K परला से तक हो गया होता है इससे नहीं हो करके जाकर के दर क्राम नहीं जायता ये कहाँ जागा इस होगर के क्रेंट साड़ा का साड़ा फ्लू हो जागा और यह ऐसे सर्कृत ने बहुत जादा है लुक होने लगता है और हो हाँ पर होता है है टब मत आपकर डिवाइस हो जाता है कराब हो जाता है केकरण Dienst के गानग तो यह क्या होगी आपका यह जोंगे इसको केंगे तो मुझे उमीद है कि आप और समय गये होंगे और जितने भी अलेक्ट्ट्र को निटवर्क है यह कोई भी चीज्ट जिदना भी अलेक्ट्र का सरकूट है उसमें यही यह जो है शोर सरक्यित है उपेन सरक्यीत है इसी का साड़ा रॉल होगा जितना भी इजिए स्टार्टिंग में यह वाला जो सरक्यी यहीं सरक्यीत परते हैं पर है और दूसरा परते हैं से जारेट औरar शरीज में क्या करते हैं डाइब जो आइसका मतलब है कि जब कोई कोई मालीजे कि कोई यहां से इस ए बिन्दू से बी बिन्दू तक जाना है किसी को मालीजे एब इंडू से बी बिन्दू तक जाना है अगर हम कहें कि इसको एक ही रास्ता मिले A और B के बीच में जाने के लिए अगर हम A से B तक पहुँचने के लिए A की ही रास्ता मिले इसमें कोई भी ट्रैफिक हो कुछ भी हो यानि जाने के लिए एक ही जब रास्ता होता है तो वैसे सर्कित क्या हो जाता है स्रीज सर्किट हो जाता है बट लेकिन अगर A और B के बीच में अगर A यहां पर फिर से हम दिखाते हैं यहां पर A है और यहां पर B है तो यहां A से B के बीच में अगर हमको जाना है A से B तो हम एक से जब अधिक रास्ता से हम चले जाते हैं एक से अधिक रास्ते से जो जब ह क्या कहते हैं कि पैरलल है यानि एक से अधिक रास्ता जिस सर्कुट में हो जाता है तो आप यहां किसको कहते हैं और चिसको क्या कहेंगे कि ये चिसको क्या कहेंगे या कहेंगे तुक शरीज में च्रीज में स्रीज अब फीगर के तुम समझते हैं हम जैसे ज्रुज ज्यादा प्रें में क्या हुता है उसका रिव्यू होता है उसको जादे सोच सकते हैं तो हम बाइब फिगर की थू समझते हैं जैसे जासे आप समझे एक बल्व है निया कि क्योंकि दो बल्व को हमको कनेक्ट होता है न एक से अधिक चीज़ को क्या करते है क्रेक्ट कर सकते हैं है तो जब हमको एक से अधिक जब जोड़ना होगा क्लोश किट में तो हम को दो तरह का पूर सरुकिट बन जाएगा या तो पहले बन जाएगा तो हम यहां पर दिखाते हैं आपको सबसे पहले तो पैरल्ल में कैसे होता है जैसे माल के यहां पर देख लिए हम को जोड़ना है यह यहां पर यहां पर देखील और यहां पर यहां 20 यहां पर देखें यह B1 और इसको भी टू मानते है आँप यहां A से B तक पहुचने के लिए यह से B तक पहुचने के लिए उनक vos कितने रास्ता है एक से अधिक रास्ता है आपके सरकीट को क्या कहेंगे पैरलार सरकृत कहेंगे बट अब अगर स्रीज सर्किट में देखते हैं तो दो बल्ब को जोडने के लिए एक बल्ब ये हो गया एक बल्ब ये इसको मालेते हैं एक और एक बल्ब क्या हो गया ये हो गया इसको मालेते हैं भी और यहां पर क्या कर दिये कनेक्ट कर दिये तो यहां पर देखिए आप कि A से B तक जाने क लिए जो हमको क्या है एक रास्ता मिला इसलिए सिर्पित को क्या कहें तो आज हम बताएं क्या फिर से बता देते हैं कि कोई ही सर्कुट यो होता है तीन प्रकाड कशर्कुट होता है कितनी है क्यों से की ओपर अर शॉर्कुट ठीक है अब यह सॉय 가지 का वी जिस जम श्रुट जो स्थे कि आप ऐसी जो बया ठह्यकों है तो जयσ seasoning initiatives को को एक से अधी क्लोशर के लिए बनता है तो वह दो रूप में आता है कौन-कौन रूप एक तो पैरलल में और एक स्रीज में जिसको हिंदी में करते हैं समानांता और दूसरे स्रेनी क्रम में तो इसके भी देखे कि जैसा होता है जब हम एक से जा सकते हैं तो जब यह समझते हैं कि पैरलल सर्कुट में जब एक से अधिक रास्ता हो जाता है क्याक केता है अब इस पैरलल सर्कुट में कुछ कंडिशन होता है में हमेशा-ध्र बोल्टेज हुंchlossen होता है कि क्या होता है यह क्या होता है इसमें फोल्टेज क्या होता है और क्या होता है किया होता है कि कि यह कि पॉइंट को याद रखना है यह कि पॉइंट को कई बाड़ी जाम में मंपूछा है कि वोल्टेज फॉल्टेज समान本च और करेंड होता है और इसमें की पॉइंड किया है इसमीं की पॉइंड है की इसमें कंपर्ण है करेंट स्वांब होता है यहां करेंट सिंग या मिया करेंट इक्सक्षि है अक्सटा। ही और की मिद्वेंट सुपनीड होता है अद्रूब अ यहीं सीखें मैं परहले क्लोश कि आधिक जुड़ेगा सप्लाई में इसने सप्लाइब यहां पर रहा है अधिक सप्लाइब हो गया ऐसे सरक्राइब को क्या करेंगे और इसे सरक्राइब करें तो आज इतना ही तर और फिर हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं फिर हम इस क्लास के बाद जो है रिस्ट्रिबिशन बोर्ड हम बताने जाएंगे क्योंकि इससे पहले ये शब जरूरी था चलिए कि कि